हेलो दोस्तों, तो आज हम अपना NTPC CBT 1 का स्कोर आपके साथ में साझा करेंगे और आगे की रणनीति के विषय में विचार विमर्श करेंगे। तो फ्रेंड्स, ये हमारा rrb CBT 1 का स्कोर कार्ड है और हम सिलीगुड़ी जोन से थे। आप मेरा नाम तो देख ही सकते हैं फ्रेंड्स, और हमारा देखिए कौन-कौन पोस्ट के लिए सिलेक्शन हुआ है। तो आप यहाँ देख सकते हैं कि हमारा जो है वो, आ, लेवल 2 के अंदर सिलेक्शन है, लेवल 3 के अंदर सिलेक्शन है और लेवल 4 के अंदर भी सिलेक्शन है, 5 में भी है और लेवल 6 में हमारा सिलेक्शन नहीं हो पाया। तो फ्रेंड्स, लेवल 6 के अंदर जो है वो असिस्टेंट स्टेशन मास्टर का पोस्ट था, जिसके अंदर जो कटअप रहा वो 73 रहा। तो हम कटअप भी आपको यहाँ पे दिखाएंगे कि सिलीगुड़ी, सिलीगुड़ी जोन का कटअप क्या-क्या रहा है। तो और हमारा जो मार्क्स नॉर्मलाइज स्कोर था वो 72 था, तो इस कारण एक मार्क्स में, एक मार्क्स से मैं लेवल 6 के लिए रह गया। तो फ्रेंड्स, एक बार देख लेते हैं कि सिलीगुड़ी जोन का कटअप क्या रहा सभी लेवल का, और साथ में उसका रिजल्ट भी देखेंगे कि कितना गुना वैकेंसी है और कितना गुना रिजल्ट आया है और कितने यूनिक कैंडिडेट जो है इसमें सिलेक्ट हुए हैं, और साथ में आगे CBT 2 की रणनीति के ऊपर भी विचार विमर्श करेंगे। तो चलिए फ्रेंड्स, देखते हैं कटअप एक बार। तो फ्रेंड्स, आपके सामने ये लेवल 2 का कटअप है, आप देख सकते हैं कि कटअप क्या रहा। जनरल श्रेणी से 56 गया है, एससी से आपका 48 है, एसटी से 39 है, ओबीसी से 50 है, ईडब्ल्यूएस से 40 है। और देख लेते हैं फ्रेंड्स एक बार लेवल 3 का कटअप जो है वो क्या रहा है। तो फ्रेंड्स, लेवल 3 का आप सिलीगुड़ी जोन का आप कटअप देखिए तो जनरल का आपका 68 गया है, एससी का 56 है, एसटी का 47 है, ओबीसी का 60 है, ईडब्ल्यूएस का 43 है। वहीं रिटायर्ड सर्विसमैन की बात कर ले तो जनरल के लिए 44 गया है, एससी के लिए 34 गया हुआ है, ओबीसी के लिए 30 गया हुआ है। अब एक बार देख लेते हैं लेवल 4 का कटअप। ये है फ्रेंड्स लेवल 4 का कटअप। तो देखिए यहाँ से केवल जनरल का केवल एक ही सीट था, तो केवल एक सीट था, इसका कटअप जो है वो जनरल श्रेणी के लिए 62 रखा गया है, जबकि एससी, एसटी और ओबीसी, ईडब्ल्यूएस के लिए तो सीट ही नहीं था, केवल लेवल 4 के अंतर्गत जो है वो केवल एक सीट था। अब एक बार लेवल 5 और 6 का भी कटअप को चेक कर लेते हैं। तो फ्रेंड्स, लेवल 5 को आप देख सकते हैं, यहाँ जो है वो जनरल श्रेणी से 63 रहा है, एससी से 50, एसटी से 41, ओबीसी से 52, ईडब्ल्यूएस से 40। तो इस कैटेगरी में सबसे ज़्यादा सीट था फ्रेंड्स, और इसी कैटेगरी से सबसे ज़्यादा बच्चों का सिलेक्शन जो है सिलीगुड़ी बोर्ड से हुआ है। अब एक बार लेवल 6 का देख लेते हैं। ये फ्रेंड्स लेवल 6 का कट ऑफ है, तो आप लेवल 6 के कट ऑफ को देखें तो जनरल से 79 है, एससी से 69 है, एसटी 60 है और ओबीसी 73, ईडब्ल्यूएस 69 है। वहीं रिटायर्ड सर्विसमैन की देख ले तो जनरल से 44, एससी 35, एसटी 41, ओबीसी 39 है। और फ्रेंड्स, एक बार आप हम लोग वैकेंसी टेबल को देख लेते हैं जो कि सिलीगुड़ी जोन से रहा है और उसके कितने गुना बच्चों का यहाँ पे सिलेक्शन जो है, कितने गुना कैंडिडेट का सिलेक्शन हुआ है वो एक बार देख लेते हैं। तो चलिए फ्रेंड्स, देखते हैं कि वैकेंसी टेबल क्या है इस बार का।
देखिए फ्रेंड्स, तो लेवल सिक्स के अंदर जो है वो स्टेशन मास्टर का केवल पोस्ट है यहाँ पे, और यहाँ से केवल टोटल जो है वो पचास सीट है। वहीं गुड्स गार्ड और senior clerk cum typist, senior commercial clerk, ticket clerk, ये तीन post, goods guard, senior clerk cum typist और senior commercial cum ticket clerk, ये जो तीन पोस्ट है फ्रेंड्स, इसके अंतर्गत जो है वो इकहत्तर, साठ और सतासी सबसे ज़्यादा लेवल फाइव के अंदर पोस्ट है। तो एक बार देख लेते हैं कि लेवल सिक्स के अंदर टोटल कितना गुना कैंडिडेट का सिलेक्शन हुआ है। जैसा कि बात कहा गया था बीस गुना यूनिक रोल नंबर का सिलेक्शन होगा, तो बीस गुना रोल नंबर सिलेक्शन हुआ है यूनिक कि नहीं, उसको एक बार हम लोग देख लेते हैं। तो देखिए फ्रेंड्स, यदि आप ध्यान से देखेंगे तो लेवल सिक्स के अंदर टोटल पचास सीट्स हैं, तो पचास का यदि आप बीस से मल्टीप्लाई करेंगे तो पचास गुना कितना हो जाता है आपका, एक हज़ार हो जाता है। तो देख लेते हैं कि टोटल एक हज़ार यूनिक रोल नंबर है कि नहीं है। देखिए फ्रेंड्स, हमारे सामने जो है वो लेवल सिक्स का आपका सिलेक्शन कैंडिडेट का रोल नंबर है। तो इसको हम स्क्रॉल करते हुए नीचे जाते हैं, आप देख सकते हैं ये हमारा लेवल सिक्स का है। यहाँ पे आपको लेवल सिक्स लिखा हुआ नज़र आ रहा होगा, देखिए। और एक बार देख लेते हैं कि टोटल कितने कैंडिडेट का यहाँ से सिलेक्शन हुआ है। तो देख सकते हैं फ्रेंड्स, यहाँ पे जो सिलेक्शन हुआ है यहाँ पे वो आपका शॉर्ट लिस्टिंग कैंडिडेट का एक हज़ार एक है टोटल। तो जैसा कि मैंने आपको बताया था कि पचास वहाँ पे टोटल सीट्स थे, तो यदि पचास को आप बीस से मल्टीप्लाई करते हैं तो ऐसी स्थिति में वन थाउजेंड आता है। और इस तरह से बीस गुना यूनिक कैंडिडेट का यहाँ पे सिलेक्शन हुआ है, एक कैंडिडेट ज़्यादा है, कोई इशू नहीं है। अब एक बार देख लेते हैं लेवल फाइव का टोटल कितना वैकेंसी था और कितना गुना सिलेक्शन जो है इस पर हुआ है। तो फ्रेंड्स देखिए, यदि आप लेवल फाइव के अंदर देखते हैं तो ये तीन पोस्ट है और तीन पोस्ट के अंतर्गत एक में इकहत्तर सीट है, एक में साठ है और एक में सतासी है। तो जोड़ लेते हैं इसको कितना आ जाएगा। अगर इसे हम लोग जोड़ लेते हैं फ्रेंड्स तो सात और एक आठ और आठ छः चौदह, चौदह और छः इक्कीस, कुल मिलाकर के दो सौ अठारह सीट्स है। और दो सौ अठारह को जब हम बीस से मल्टीप्लाई कर लेते हैं तो देखिए कितना आता है। दो अट्ठे सोलह के छः, हाथ में एक, दो एकम दो और एक तीन, दो दूना चार और एक जीरो। तो टोटल जो है वो तैंतालीस सौ साठ कैंडिडेट आते हैं। तो एक बार देख लेते हैं कि टोटल तैंतालीस सौ साठ कैंडिडेट का सिलेक्शन हुआ है कि नहीं हुआ है। तो देख सकते हैं फ्रेंड्स, ये लेवल फाइव का है आपका शॉर्ट लिस्टिंग कैंडिडेट का लिस्ट। तो इसको एक बार स्क्रॉल करते हुए नीचे जाते हैं और टोटल फाइनल कैंडिडेट को देख लेते हैं कि कितना कैंडिडेट का सिलेक्शन हुआ है। तो देखिए फ्रेंड्स, चूँकि सबसे ज़्यादा सीट था तो यहाँ पे सबसे ज़्यादा सिलेक्शन हुआ है। तो देखिए बयालीस सौ पंद्रह टोटल लोगों का यहाँ से सिलेक्शन हुआ है और ये यूनिक है, यूनिक रोल नंबर है। और अभी हमने मल्टीप्लाई किया था तो कितना आया था, तैंतालीस सौ के तैंतालीस सौ के आसपास आया हुआ था।
तो कुछ कम ही कैंडिडेट का यहाँ से सिलेक्शन हुआ है फ्रेंड्स। और एक बार लेवल फाइव देख लिए, सिक्स देख लिए, फोर को देख लेते हैं। लेवल फोर के अंदर आपका केवल एक ही सीट है फ्रेंड्स, और यहाँ से जो है वो एकदम उचित मात्रा में बीस गुना कैंडिडेट का सिलेक्शन हुआ है। तो टोटल इसके अंदर जो है वो बीस कैंडिडेट ही शामिल हुए हैं। अब एक बार लेवल थ्री का टोटल वैकेंसी टेबल देख लेते हैं और उसका कितना गुना कैंडिडेट का सिलेक्शन हुआ है वो भी एक बार चेक कर लेते हैं। तो देख सकते हैं फ्रेंड्स, आपका लेवल थ्री के अंदर जो है वो टोटल चौंसठ पोस्ट है। यदि आप चौंसठ को मल्टीप्लाई करते हैं ट्वेंटी से तो कितना आ जाएगा, दो चक दो चौक आठ, दो चक बारह, तो बारह सौ अस्सी टोटल कैंडिडेट होना चाहिए इसमें। तो चेक कर लेते हैं शॉर्ट लिस्टिंग लिस्ट के अंदर कि बारह सौ कैंडिडेट का सिलेक्शन हुआ है कि नहीं। तो फ्रेंड्स ये शॉर्ट लिस्टिंग कैंडिडेट का चार्ट है आपके सामने, और एक बार देख लेते हैं कि टोटल कितने कैंडिडेट का सिलेक्शन हुआ है। अब यहाँ पे आप गौर कीजिएगा तो देखिए एग्जैक्टली अभी हम मल्टीप्लाई किए थे, टोटल चौंसठ सीट था, तो चौंसठ को जब हम दो से मल्टीप्लाई किए थे तो आया था हमारा दो चौक आठ, दो चौक बारह, बारह सौ अस्सी आया हुआ था। और देखिए बारह सौ इक्यासी एकदम जेन्युइन यहाँ पे सिलेक्शन हुआ है, एक कैंडिडेट ज़्यादा रखा गया है। वहीं लेवल टू का एक बार वैकेंसी टेबल को देख लेते हैं। अब लेवल टू को देख लेते हैं फ्रेंड्स। लेवल टू के अंदर जूनियर क्लर्क कम टाइपिस्ट का पोस्ट है और ट्रेड क्लर्क का पोस्ट है। तो यदि आप यहाँ से ध्यान से देखें तो चौरासी है और छब्बीस है। चौरासी और छब्बीस को एक बार देख लेते हैं जोड़ के कितना आ जाता है, छः चार दस के जीरो, हाथ में एक, आठ दो दस ग्यारह। तो, तो टोटल टोटल जो है फ्रेंड्स वो एक सौ दस सीट यहाँ पे अवेलेबल है लेवल टू के अंदर। आप देख लेते हैं कि कितना गुना कैंडिडेट जो है इसमें सेलेक्ट हुए हैं। तो फ्रेंड्स देखिए ये जो है वो लेवल टू का शॉर्ट लिस्टिंग कैंडिडेट है, और एक बार इसको स्क्रॉल करते हुए नीचे जाते हैं और देख लेते हैं कि कितना गुना बच्चों का यहाँ पे सिलेक्शन हुआ है। तो देखिए फ्रेंड्स यदि आप ध्यान से देख रहे हैं तो यहाँ पे उन्नीस सौ निन्यानवे कैंडिडेट का सिलेक्शन हुआ है, और अभी टोटल सीट को देखे थे तो एक सौ दस सीट आया हुआ था। इसको मल्टीप्लाई करते हैं बीस से तो ग्यारह दूना बाईस आता है और दो जीरो आ जाता है, तो बाईस सौ होना चाहिए। लेकिन फ्रेंड्स यहाँ से कम ही कैंडिडेट का सिलेक्शन हुआ है, टोटल उन्नीस सौ निन्यानवे कैंडिडेट का सिलेक्शन किया गया है। अब बात कर लेते हैं फ्रेंड्स, इस तरह से आज हम लोगों ने देखा कि सिलीगुड़ी जोन का क्या कटअप था और किस प्रकार से कैंडिडेट का सिलेक्शन हुआ है। अब हम लोग आगे की रणनीति के विषय में चर्चा कर लेते हैं कि क्या करें कि ताकि हमारा हंड्रेड परसेंट सिलेक्शन हो जाए सी बी टी टू के अंदर। तो फ्रेंड्स अभी तक आप जो भी मैथ का, जैसे कि आपको पता है कि सिलेबस इसका क्या रहने वाला है, पचास का आपका जीके आने वाला है, जीके जीएस, और बाकी पैंतीस का रीजनिंग आने वाला है और पैंतीस का आपका मैथमेटिक्स आने वाला है।
तो आपको जहाँ तक मेरी आपसे ये उम्मीद रहेगी कि आप ज़्यादा बेहतर है कि प्रीवियस ईयर सेट को आप लगाएं, जो भी 2015 के अंदर इसका जो वैकेंसी आया हुआ था, तो उसके अंदर जो भी एग्ज़ाम हुए थे लगभग छः सात पेपर आपको मिल जाएंगे, कोई पब्लिकेशन का आप नेट पे भी ढूंढ सकते हैं। तो वो छः सात पेपर एक बार लगा ले ताकि आपको एक आइडिया लग जाएगा कि क्या क्वेश्चन का स्टैंडर्ड रहा था। हालांकि इस बार हो सकता है, पिछला बार तो सारा लेवल का एक साथ एग्ज़ाम हुआ था, इस बार हो सकता है कि लेवल टू, लेवल थ्री, फोर, फाइव और सिक्स का अलग अलग एग्ज़ाम हो, अलग अलग फेज़ में एग्ज़ाम हो। तो फ्रेंड्स आप ये भी कर सकते हैं कि आप जो भी मैथ का बुक पढ़ते आ रहे थे पहले से, आर एस अग्रवाल पढ़ते आ रहे होंगे या फिर कोई और बुक पढ़ते आ रहे होंगे मैथ का, तो वो बुक को एक बार आप रिकॉल कर सकते हैं। रीजनिंग के भी बुक को रिकॉल कर सकते हैं। वहीं जी के जी एस की बात कर ले तो आप करंट अफेयर को ध्यान रख सकते हैं, कोई भी बुक आप उठा ले एस पी डी का या फिर किसी और बुक का। और अगर इधर जीके जनरल नॉलेज के पोर्शन को देखें तो हिस्ट्री में आप मॉडर्न हिस्ट्री को चुन सकते हैं। हालांकि मीडिया मिडाइवल हिस्ट्री और एंशिएंट हिस्ट्री को छोड़ना नहीं है, आप स्पीडी स्पीडी तो पढ़े ही होंगे, और स्पीडी के बीचों बीच आपका एंशिएंट हिस्ट्री और मिडाइवल हिस्ट्री का चार चार पेज जो दिया हुआ है वहाँ से आप इसको कैरी कर सकते हैं, क्योंकि पूरा एंशिएंट हिस्ट्री मिडाइवल हिस्ट्री को पढ़ना एक साथ रिकॉल करना उचित नहीं है और टाइम भी टाइम की बर्बादी भी है। तो ऐसी स्थिति में आप जो है वो एसपीडी का चार चार पेज जो है वो पढ़ सकते हैं, जो कि बीचों बीच आपको दिया होगा एसपीडी के अंदर, जो सामान्य एसपीडी है उसके अंदर। और मॉडर्न हिस्ट्री को ज़्यादा बेहतर होगा फ्रेंड्स कि आप एक बार रिकॉल कर लें, क्योंकि यहाँ से बहुत सारे क्वेश्चंस जो है वो आ जाएंगे आपका। वहीं अगर बात कर लें हम लोग पॉलिटी की, तो पॉलिटी आप एक बार लूसेंट या फिर कोई नोट्स होगा आपके पास में तो उसको एक बार रिकॉल कर लें, क्योंकि यहाँ से बहुत सारे क्वेश्चंस जो होंगे वो आपके एग्जाम में आते हैं। और बात कर लेते हैं एक बार ज्योग्राफी की, तो ज्योग्राफी भी आप स्पीडी कर सकते हैं या फिर नोट्स कोई होगा तो उसको एक बार रिकॉल कर सकते हैं। इकोनॉमिक सेक्शन में कुछ ज़्यादा पूछा नहीं जाता है, फाइव ईयर प्लान और कुछ रेवेन्यू से लेकर के पूछा जाता है, तो वो आप कर सकते हैं, देख सकते हैं। वहीं वन लाइनर क्वेश्चन जो होते हैं वो काफ़ी यहाँ से प्रश्न आते हैं फ्रेंड्स NTPC के अंदर, और थोड़ा कंप्यूटर से रिलेटेड भी क्वेश्चन आ ही जाते हैं। तो इसके लिए आप कंप्यूटर के लिए तो कोई भी आप लूसेंट का जो पीछे का पेज है वो भी देख सकते हैं, अन्यथा कोई कंप्यूटर का बुक होगा आपके पास तो वहाँ से आप पढ़ाई कर सकते हैं इसके विषय में। हालांकि फ्रेंड्स मैं भी इस अपने इस चैनल पे आपको गाइड करते रहूँगा, क्योंकि मेरा भी तो एग्ज़ाम होने वाला है। तो आप हमारे चैनल पे बने रहें और हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लें, ताकि मैं आने वाले वीडियो के माध्यम से आपको और मैं खुद को भी प्रिपेयर करा सकूं।
और हम हम और आप दोनों मिलके ये सिलेक्शन को पूरा कंप्लीट ले सकें और अपने माता पिता का नाम रोशन कर सकें। तो फ्रेंड्स, आपको हमारा वीडियो कैसा लगा कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताएं, अपने दोस्तों के साथ में शेयर करें, हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लें और बेल आइकन को प्रेस कर लें। धन्यवाद दोस्तों पूरा वीडियो देखने के लिए।